सुबह की जल्दबाजी में अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि क्या बनाए नाश्ता, तो पाँच मिनट में बनने वाली ये साबूदाना की रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। आपको और आपके बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। आप इसे बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं, सुबह और रात के खाने में भी बना सकते हैं। तो बहुत हेल्दी, बहुत ही फिलिंग होती है ये रेसिपी। तो चलिए देखते हैं आज की मज़ेदार रेसिपी को कैसे बनाते हैं। तो चलिए देखते हैं इसे बनाना कैसे है। तो सबसे पहले एक पैन में आधा चम्मच तेल गरम करेंगे, उसमें डालेंगे एक चम्मच जितना चना दाल, बड़े वाले चम्मच से लिया था मैंने, और साथ ही दो से तीन सूखी हुई लाल मिर्च ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरीके से भून लेंगे। तो लो फ्लेम पे हमें इसे भून लेना है अच्छे से और थोड़ा सा ठंडा होने देना है। जैसे ही थोड़ा सा ठंडे हो जाएँगे इसे मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर देंगे और इसके साथ इसमें डाल देंगे चौथाई कप के करीब सींग दाना। मैंने यहाँ पे कच्चा मूंगफली लिया है, साथ ही ऐड कर देंगे आधा चम्मच जीरा, स्वाद के अनुसार नमक और आधा चम्मच ही ऐड करेंगे यहाँ पे लहसुन अदरक का पेस्ट और पानी डाल करके अच्छे से इसे पीस लेंगे। ज़रूरत के अनुसार पानी डाल लीजिएगा आप। मैंने यहाँ पे चटनी को मीडियम थिकनेस का रखा है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं किया है। और इसके बाद हम इसमें तड़का लगाएंगे। तो तड़के पैन में मैंने थोड़ा सा तेल गरम किया था, उसमें ज़ीरा, सरसों, लाल मिर्च और करी पत्ता और थोड़ा सा हींग डाल करके इसे तड़का लगा दिया है। तो ये तड़के वाली चटनी बहुत ही सौंधी और बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। मेरी पिछली वीडियो का thanks जाता है कोमल कौर जी को बिहार से और अनीता कुमारी जी को चंडीगढ़ से, साथ ही रंजीत कौर जी को पंजाब से और दिलीप पटेल जी को नासिक से। तो आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं और भी लोगों का नाम लूँगी, बहुत सारे लोगों ने मुझे बहुत सारा कमेंट किया है जिससे मैं बहुत ज़्यादा खुश हुई हूँ। तो आप भी ज़रूर बताइएगा कि आप मेरी रेसिपी कहाँ से देखते हैं, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे चटनी तैयार कर ली है मैंने। अब इस अब एक मसाला तैयार करेंगे। तो यहाँ पे मैंने सब्जियाँ ले ली हैं, सब्जियाँ में जो भी आपको पसंद है वो ले लीजिए। अब इसके बाद यहाँ पे हम मसाले ऐड कर देंगे। तो नमक, चाट मसाला और थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर, काली मिर्च का पाउडर, कुटी हुई लाल मिर्च डाल करके इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब यहाँ पे मैंने साबूदाना ले लिया है। तो आधे कप साबूदाना को मैंने दो घंटे पहले इतना भिगोया था कि ये बस हल्के से डूब जाए, ये खिले-खिले ही इस तरीके से रहने चाहिए। तो बस ये अच्छे से भीग चुके हैं। अब हम इसे मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर देंगे। इसमें डालेंगे दो हरी मिर्ची और यहाँ पे मैंने मूंग दाल लिया है। मेरे पास मूंग दाल पड़े हुए थे तो मैंने इसका इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो यहाँ पे इसकी जगह पे सूजी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसके बाद एक कप सूजी ले लीजिएगा, इसे ऐड करके अदरक डाल करके पानी थोड़ा सा डाल लीजिएगा, थोड़ा सा दही डाल करके बढ़िया से हम इसे पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से पीस लिया है, थोड़ा सा पानी डाल करके अच्छे से मिक्सर को भी खंगाल लिया है। अब यहाँ पे नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार और ये बैटर हमारा रेडी हो गया है। अब यहाँ पे बैटर को मैं आधा कर लूँगी क्योंकि मैं पूरा बैटर नहीं अभी इस्तेमाल करूँगी, बाद में बनाऊँगी थोड़ा सा।
अब थोड़ा सा ही आधे बैटर में दो चुटकी जितना बेकिंग सोडा ऐड करेंगे। आप चाहे तो इसे पूरी तरीके से स्किप कर सकते हैं। अब इसके बाद अच्छे से इसे मिला लीजिए और एक पैन में थोड़ा सा तेल गरम कर लीजिए। हाई फ्लेम पे फ्लेम फ्लेम को रखेंगे और हाई फ्लेम पे ही इस बैटर को थोड़ा सा डाल देंगे। ये ऑटोमेटिक फैल जाएगा। जो हमने सब्जियों वाला मिश्रण तैयार किया था उसे हमें इसके ऊपर रख देना है। तो बहुत ही अच्छा हेल्दी ऑप्शन है ये, आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। सूजी के उत्तपम तो आपने बहुत ज़्यादा खाए होंगे, एक बार इस तरीके से साबूदाना के उत्तपम ट्राई करिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। बहुत ही सॉफ्ट होकर बन करके तैयार होते हैं और सुबह से शाम तक ये सॉफ्ट ही रहेंगे। बच्चों के टिफ़िन में देने के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो ये हमारा बन करके तैयार हो गया है, बहुत ही हेल्दी टेस्टी सा साबूदाने का उत्तपम, बहुत ही सॉफ्ट मुलायम बन करके तैयार हुआ है, मेल्ट इन माउथ है। थोड़ा सा गर्म रहता है तो थोड़ा सा सौगी लगेगा, लेकिन थोड़े से ठंडे होने के बाद ये और भी ज़्यादा मुलायम हो जाते हैं। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और आपकी, आपको ये रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। इसी तरीके की और मज़ेदार रेसिपी के लिए अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर करिएगा, पेज को फॉलो करिएगा। Till then take care and bye bye.